हेलो स्टूडेंट, तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ एपी। तो देखो, जैसे हमारे पास पहला प्रॉपर्टी क्या कह रहा है, if a fixed number is added और subtracted to each them of a given AP then the resulting series is also in AP. तो जैसे कह रहा है कि अगर कोई हमारा एक एपी है तो उसके हर टर्म में अगर हम किसी चीज़ को, किसी टर्म को ऐड कर दे या सब्ट्रैक्ट कर दे तो रिजल्टिंग एपी आएगा वो भी हमारा कि एपी ही होगा, ठीक है। तो जैसे हम लोग एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे वन प्लस टू प्लस में ले लीजिए one two three four five dot dot, ये एक एपी है। अब देखिए इसमें हम लोग एक संख्या ऐड, ऐड कर दे रहे हैं, जैसे टू ऐड कर दे रहे हैं हर टर्म में, तो वन प्लस टू क्या हो जाएगा थ्री, तो टू प्लस टू कितना हो जाएगा फोर, और थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा फाइव, और फोर प्लस टू कितना हो जाएगा सिक्स, फाइव प्लस टू कितना हो जाएगा सेवन। तो देखो इसमें हम दो ऐड करें हर टर्म में तो हमारा रिजल्टिंग, रिजल्टिंग जो सीरीज बना वो भी एक एपी है। अब देखिए इसमें से अगर हम इस, इस एपी में माइनस दो घटा दें, माइनस दो से घटा दें तो क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस वन और जीरो और वन, फिर टू, फिर थ्री। अब देखिए यो भी, ये भी जो हमारा सीरीज है, ये भी रिजल्टिंग सीरीज जो है ये भी एक एपी में है। तो वही चीज ये प्रॉपर्टी कह रहा है, इफ़ अ फिक्स्ड नंबर, अगर कोई फिक्स्ड नंबर है, इज एडेड और subtracted to each of a given AP, उस हर टर्म में अगर हम उसको ऐड कर दें या सब्ट्रैक्ट कर दें तो resulting series is also in AP, तो जो रिजल्टिंग सीरीज आएगा वो हमारा आल्सो इन एपी में रहेगा, ठीक है। अब देखिए हमारे पास जो सेकंड प्रॉपर्टी उसमें क्या कर रहा है, if each term of an AP is multiplied by a fixed constant और divided by a fixed non zero constant then resulting series are also in AP. कर रहा है अगर हमारे पास कोई एपी है, अगर उसमें किसी संख्या से हम डिवाइड कर दें या मल्टीप्लाई कर दें तो जो रिजल्टिंग सीरीज आएगा वो भी हमारा एक एपी ही होगा। तो देखो जैसे हमारे पास एक एग्जांपल ले लेते हैं, तो जैसे दो चार छः आठ दस ये एक एपी है। तो इसमें क्या करें, अगर हम किसी संख्या से डिवाइड कर दें या मल्टीप्लाई कर दें तो जो रिजल्टिंग सीरीज आएगा वो भी हमारा एक एपी में होगा, ठीक है। तो चलो इसे हम दो से डिवाइड कर देते हैं, तो दो से डिवाइड करने पे क्या हो जाएगा one two three four five. अब देखिए ये भी हमारा एक एपी है, देख रहे हैं कि नहीं, one two three four five, common difference इसका वन है तो ये एक एपी हुआ। अब चलो इसमें दो से हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या हो जाएगा फोर एट ट्वेल्व और सिक्सटीन, ट्वेंटी, ठीक है। अब देखिए ये फोर एट ट्वेल्व सोलह ट्वेंटी इसका कॉमन डिफरेंस फोर है, तो देखो ये भी हमारा एक एपी हुआ, ठीक है। तो वही ये कह रहा है कि अगर किसी एपी में हम किसी संख्या से डिवाइड कर दें या मल्टीप्लाई कर दें तो जो रिजल्टिंग सीरीज आएगा वो भी हमारा एक एपी में होगा, ठीक है। अब देखिए ये क्या कह रहा है, if x one plus x two plus x three dot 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 and y one plus y two plus y three dot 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 are two A P, ये दो ए पी हैं, then x one plus plus minus y one x two plus minus y two ऐसे dot dot are also in A P, मतलब सीधे सीधे जो टर्म है उनको ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें तो वो भी हमारा एक ए पी है। तो चलो एक एग्जांपल लेके देख लेते हैं, जैसे ले लेते हैं one one plus two plus three plus four plus five dot dot dot, और एक ए पी ले लेते हैं three plus five plus seven plus nine plus eleven plus dot dot dot, ठीक है। अब देखिए जब इसको हम लोग ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, three plus one four, three plus one कितना हो जाएगा फोर, और फिर इसे three plus one four, five plus two seven, और थ्री प्लस सेवन कितना हो जाएगा टेन, और फिर नाइन प्लस फोर कितना हो जाएगा थर्टीन, ऐसे डॉट डॉट। और अब देखिए फोर थ्री से ये कॉमन डिफरेंस इसका थ्री है, तो ये भी एक हमारा एपी हुआ। ऐसे हम इसको अगर हटा देंगे तो भी हमारा जो रिजल्टिंग सीरीज आएगा वो भी एक एपी होगा, ठीक है। तो वही एक जो तीसरा प्रॉपर्टी ये कर रहा है, ठीक है। आप इतना प्रॉपर्टी अगर याद कर लेंगे तो आपका जो प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन आता है एपी में वो आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो देखो हम लोग जो अभी प्रॉपर्टी बताए तो उस पर बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, if one upon B plus C, one upon C plus A, one upon A plus B are in A P, अगर ये ए पी में है देन प्रूव दैट, तो सिद्ध कीजिए कि A square B square C square are also in A P. अगर one upon B plus C, one upon C plus A और one upon A plus B ये ए पी में है, तो हमें प्रूफ करके बताइए कि A square B square C square ये भी एक ए पी में होगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग एक रिलेशन जानते हैं, अगर A B C A P में हो तो टू बी इक्वल टू क्या होता है ए प्लस सी, ठीक है। तो two times of C plus A equal to क्या हो जाएगा one upon B plus C और plus one upon A plus B, ठीक है। अब देखिए two times of C plus A equal to क्या हो जाएगा A plus B plus B plus C upon B plus C into A plus A B. अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो क्या हो जाएगा two times of B plus C into A plus B equal to C plus A फिर ए प्लस ये बी भी कितना हो जाएगा टू बी प्लस सी, ठीक है। अब देखिए इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं तो बी का जब ए में मल्टीप्लाई करेंगे तो A B plus B B B square plus C का ए में करेंगे तो क्या हो जाएगा ए सी प्लस सी का जब बी में करेंगे तो क्या हो जाएगा बी सी इक्वल टू, अब जब सी का इधर ए में करेंगे तो क्या हो जाएगा ए सी, और फिर सी का जब टू में टू बी में करेंगे तो क्या हो जाएगा टू बी सी, और प्लस जब ए का करेंगे तो क्या हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस जब ए का टू बी में करेंगे तो क्या हो जाएगा टू ए बी, और प्लस जब ए का सी में करेंगे तो क्या हो जाएगा ए सी, ठीक है। अब देखिए टू का इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो, तो क्या हो जाएगा two A B plus two B square plus two A C plus two B C equal to A C, A C कितना हो जाएगा two A C plus two B C plus A square plus two A B, ठीक है। अब देखिए ये two A B two A B C चला गया, ये two A C two A C C चला गया, ये two B C two B C चलेगा चला गया, ठीक है। तो हमारे पास आया क्या, आ, और अभी तो सी स्क्वायर एक इधर रहेगा, जब सी का सी में मल्टीप्लाई करेंगे तो उधर प्लस सी स्क्वायर रहेगा, तो प्लस सी स्क्वायर नहीं लिखे थे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा two B square equal to A square plus C square, ठीक है। अब हमारा यही आया इससे निष्कर्ष, ठीक है। अब देखिए अगर ये भी ए पी में होगा तो टू बी बराबर ए प्लस सी मतलब two times of middle term equal to first term plus last term, तो क्या हो जाएगा two B square equal to A square plus C square. देखिए अगर ये ए पी में है तो उससे ये भी रिलेशन में आ गया ना ए पी, अगर टू बी स्क्वायर बराबर A square plus C square, ऐसे सॉल्व करने पर ये भी एक ए पी आएगा, ठीक है। तो इससे हमारा प्रूफ हो गया कि टू बी स्क्वायर बराबर A square plus C square है, तो A square B square C square भी एक ए पी होगा, ठीक है। अब देखो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये क्या बोल रहा है कि if A square B square C square are in A P तो proof that A upon B plus C, B upon C plus A, C upon A plus B are also in A P, ठीक है। अगर क्या करें ये A square B square C square ये ए पी में है तो प्रूफ करके बताइए कि ये भी एक ए पी में होगा, ठीक है। देखो अभी हम लोग प्रॉपर्टी पढ़े कि अगर किसी ए पी में हर टर्म में हम कोई चीज़ ऐड कर दे या डिवाइड कर दे या मल्टीप्लाई कर दे तो भी जो रिजल्टेंट ए पी आएगा, रिजल्टेंट सीरीज आएगा, वो भी हमारे एक ए पी में होगा, ठीक है। अब देखिए तो A square B square C square है तो इसमें हम लोग क्या ऐड कर देते हैं A A B plus B C plus C, ये तीनों टर्म में, ठीक है। तो A square plus A B plus B C plus C A, ठीक है। और फिर इसमें भी ऐड कर देते हैं B square plus A B plus B C plus C A, ठीक है। ऐसे ही C square plus A B plus B C plus C A, ठीक है। अब देखिए ए स्क्वायर हम तीनों टर्म में ऐड कर दिए, ठीक है। अब इधर क्या होता जो A square plus A B इसमें से ए कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी बचेगा, ठीक है, और प्लस ये जो बी सी प्लस सी ए बचा तो इसमें से हम लोग क्या कॉमन ले लेते हैं, सी कॉमन ले लेते हैं, तो क्या बचेगा, बी प्लस ए या ए प्लस बी कह लीजिए, ठीक है। ऐसे ही जो B square plus B C में इसमें से बी कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, बी प्लस सी, ठीक है। अब ए बी और प्लस सी ए बचा है तो ए बी प्लस सी ए में से हम लोग ए कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, बी प्लस सी, ठीक है। अब देखिए C square plus C A है तो सी स्क्वायर प्लस सी ए में से सी कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, सी प्लस ए, ठीक है। प्लस अब हमारे पास A B plus B C बचा तो A B plus B C में से हम लोग क्या कॉमन ले लेते हैं, बी, तो क्या होगा, ए प्लस सी या सी प्लस ए कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए A plus B, A plus B common है तो ए प्लस बी जब कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, ए प्लस सी, ठीक है। अब B plus C, B plus C, B plus C दोनों में है तो इसमें से कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, बी प्लस ए बचेगा, ठीक है। ऐसे ही C plus A, C plus A common है तो सी प्लस ए कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास क्या बचेगा, सी प्लस बी, ठीक है। अब देखिए हम लोग one upon A plus B, B plus C, C plus A से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास A plus B, A plus C, इसमें A plus B, B plus C, C plus A. अभी हम लोग एक प्रॉपर्टी पढ़े ना कि अगर किसी एपी में हर टर्म में हम एक ही संख्या से डिवाइड कर देंगे तो जो रिजल्टेंट सीरीज आएगा वो भी एक एपी होगा। तो इसमें हम A B plus B C plus A से डिवाइड कर देते हैं तो वो भी एक एपी में होगा। तो क्या होगा, ये बी प्लस सी और बी प्लस ए, ठीक है। बी प्लस ए मत करिए, इसको ए प्लस बी कर लीजिए सीरियल वाइज में, ठीक है। तो क्या होगा, A plus B, B plus C और सी प्लस ए होगा, ठीक है। अब देखिए इसमें भी हम लोग डिवाइड कर देते हैं तो सी प्लस ए को हम लोग ए प्लस सी लिख लेते हैं और सी प्लस बी को बी प्लस सी लिख लेते हैं, ठीक है, सीरियल वाइज में। और किसे डिवाइड करना है, A plus B, B plus C और सी प्लस ए, ठीक है। अब देखिए हम लोगों का कुछ यहाँ पे कैंसिल हो रहा है तो A plus B, A plus B से कैंसिल हो गया, A plus C, C plus C या ए प्लस सी से कैंसिल हो गया, ठीक है। अब देखिए B plus C, B plus C cancel से हो गया, A plus B, A plus B से कैंसिल हो गया, A plus C, C plus C या ए प्लस सी से कैंसिल हो गया, और B plus C, B plus C से कैंसिल हो गया। तो हमारे पास आया क्या, one upon B plus C और one upon A plus C या सी प्लस ए और फिर one upon A plus B, ठीक है। अब हमारा ये आया। अब देखिए हमको प्रूफ करना है कि ये भी एक एपी में होगा, तो हम लोग इसमें चलो A, A plus B plus C से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो A plus B plus C upon B plus C हो जाएगा और A plus B plus C upon A plus C हो जाएगा और A plus B plus C upon ए प्लस बी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए हम माइनस वन इसमें ऐड कर देते हैं, तीनों टर्म में हम लोग माइनस वन ऐड कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा A plus B plus C upon B plus C, A plus B plus C upon इधर माइनस वन होगा, A plus C minus one और A plus B plus C upon A plus B minus one, ठीक है। अब देखिए इसका हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या हो जाएगा ये, इधर देख लेते हैं, ठीक है। तो इधर क्या हो जाएगा A plus B plus C minus B plus minus B minus C हो जाएगा अपॉन बी प्लस सी, ठीक है। और ऐसे ही A plus B plus C इसका मल्टीप्लाई करें तो क्या हो जाएगा minus A minus C upon A plus C, ठीक है। ऐसे ही इस वाले में क्या हो जाएगा A plus B plus C इसका मल्टीप्लाई करें क्या हो जाएगा minus A minus B upon A plus B, ठीक है। अब देखिए ये माइनस बी प्लस बी से A plus C minus C से कैंसिल होगा, ये माइनस ए प्लस ए से A plus C minus C से, ऐसे ही minus B minus A minus B plus B से कैंसिल होगा माइनस ए प्लस ए से, ठीक है। तो आया क्या A upon B plus C comma B upon A plus C comma C upon A plus B, ठीक है। अब देखिए यही हमको प्रूफ करना था तो ये भी हमारे क्या होगा ए पी, ठीक है, प्रूफ हो गया। यही हमको किया था, अगर ये ए पी में है तो हमको प्रूफ करके बताइए ये भी एक ए पी में होगा, तो इसको सॉल्व करते करते हमारे पास ये आ गया और सिर्फ प्रॉपर्टी हम लोग लगाए, ठीक है। प्रॉपर्टी लगाने से हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है।